स्टूडेंट्स, हम लोग प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन के सवालों को सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग Question को सॉल्व करते हैं। देखिए Question नंबर वन में क्या कहा जा रहा है, आप लोग Question को पढ़िए। इसमें कहा जा रहा है निम्नलिखित संख्याओं के वर्गमूल ज्ञात करने में इकाई अंक की क्या संभावना है, यानी कि इकाई का अंक क्या हो सकता है जब हम लोग दी गई संख्या का वर्गमूल निकालेंगे। ठीक है, चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं और देखते हैं हमारा सोल्यूशन क्या होगा। तो आप लोग देखिए, हमें फर्स्ट नंबर में क्या दिया गया है, अट्ठानवे जीरो एक। तो आप बताइए जब हम लोग इसका वर्गमूल निकालेंगे तो इसका जो इकाई का अंक होगा, भाई आप इसका वर्गमूल निकालें इस तरीके से, तो यहाँ पर जो आपको संख्या मिलेगी उसके इकाई का अंक क्या होगा। तो स्टूडेंट अब आप लोगों को कुछ बातें ध्यान से समझनी है, ठीक है। क्या समझना है इस बात को ध्यान से देखिए। देखिए अगर हमारे पास कोई भी संख्या है जिसके इकाई का अंक वन है, ठीक है, तो कोई संख्या है जिसके इकाई का अंक वन है, जब हम उसका वर्ग करेंगे तो हमें इकाई का अंक क्या प्राप्त होगा, वन ही प्राप्त होगा। ठीक है, जो भी यहाँ आएगा उसके इकाई का अंक क्या प्राप्त होगा, वन प्राप्त होगा। अगर कोई संख्या है जिसके इकाई का अंक नाइन है, अगर हम उसका वर्ग करेंगे तब भी जो हमें संख्या प्राप्त होगी, यहाँ पर जो भी हमें संख्या प्राप्त होगी उसका इकाई का अंक भी क्या होगा, वन होगा। बात समझ गए। जैसे उदाहरण के लिए आप समझिए, अगर हमने 21 का वर्ग किया तो 21 का वर्ग क्या हो जाएगा, 441। बात समझ रहे हो ना, 21 का वर्ग होगा 441। अब यहाँ पर ये जो हमारी संख्या 441 है, अगर हम इसका वर्गमूल ले लें तो हमें क्या प्राप्त होगा, 21 प्राप्त होगा। अब देखिए अगर कोई भी संख्या है, जैसे हमने ये संख्या ली या इसी को संख्या इसी को ले लीजिए, इसके इकाई का अंक वन है तो जो संख्या होगी भाई इसका वर्गमूल जो भी आएगा उसके इकाई का अंक क्या होगा, वन ही होगा। समझ गए। तो अट्ठानवे जीरो एक का जब वर्गमूल निकालोगे तो जो संख्या आपको प्राप्त होगी उसके इकाई के अंक क्या होने की संभावना है, तो लिखिए इकाई का अंक। देखिए दो ही स्थिति में इकाई का अंक वन हो सकता है, या तो वन हो या तो नाइन हो। तो लिखिए इकाई का अंक या तो वन होगा या फिर नाइन होगा। समझ गए आप लोग बात को। चलिए आगे चलते हैं हम लोग और देखते हैं हमारा सेकंड नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। सेकंड नंबर को अब आप ध्यान से देखिए, क्या दिया गया है, निन्यानवे आठ सौ छप्पन। अब स्टूडेंट जब आप लोग इसका वर्गमूल निकालोगे निन्यानवे आठ सौ छप्पन का, तो यहाँ पर जो संख्या आपको प्राप्त होगी उसके इकाई का अंक क्या होगा, इकाई का अंक क्या हो सकता है हमें बताना है। तो स्टूडेंट आप लोग समझिए, जैसे आपके पास कोई भी संख्या है, ठीक है भाई, कोई भी संख्या है जिसके इकाई का अंक अगर छः है, उसका अगर आप वर्गमूल निकाल रहे हो, बात ध्यान से समझ लीजिए, कोई भी संख्या है जिसके इकाई का अंक छः है और आप उस संख्या का वर्गमूल निकाल रहे हो, तो जो संख्या आपको प्राप्त होगी उसके इकाई का अंक चार होगा या फिर क्या होगा, छः होगा। क्योंकि जब आप चार का स्क्वायर करते हो तो इकाई का अंक क्या आता है, छः आता है। जैसे चार का स्क्वायर किया तो सोलह, चौबीस का स्क्वायर करोगे पाँच सौ छिहत्तर, देखिए पाँच सौ छिहत्तर में इकाई का अंक क्या है, छः है। चौदह का स्क्वायर करोगे एक सौ छियानवे, इकाई का अंक क्या है, छः है। बात समझ रहे हो ना आप लोग। इसी तरीके से जब छः का स्क्वायर करोगे तो छः का स्क्वायर छत्तीस, सोलह का स्क्वायर करोगे तो दो सौ छप्पन, छब्बीस का करोगे तो छः सौ छिहत्तर, देखिए लास्ट में छः आ रहा ना। तो अगर कोई संख्या है जिसके इकाई का अंक छः है, आप लोग वर्गमूल निकाल रहे हो उसका, तो इकाई का अंक या तो चार हो सकता है या फिर छः हो सकता है, ठीक है। तो लिख दीजिए चार या छः, इकाई का अंक क्या हो सकता है, चार होगा या तो छः होगा। समझ गए आप लोग बात को। चलिए अब हम लोग थर्ड नंबर पर चलते हैं और देखते हैं थर्ड नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। थर्ड नंबर में देखिए क्या दिया गया है, निन्यानवे एट जीरो जीरो वन, इसका आप वर्गमूल निकालोगे तो इसके इकाई का अंक क्या होगा। तो स्टूडेंट अभी अभी हमने डिस्कस किया था कि इकाई का अंक अगर कोई भी संख्या आपके पास दी गई है जिसका वर्गमूल आप निकाल रहे हो, उसके इकाई का अगर अंक वन है तो जो संख्या आपको प्राप्त होगी या तो उसके इकाई का अंक वन होगा या फिर क्या होगा, नाइन होगा, ठीक है। इन दोनों स्थितियों में ही इकाई का अंक वन हो सकता है, ठीक है। तो लिख दीजिए वन या नाइन। अब आप लोग बात समझ रहे होंगे। चलिए चौथे नंबर पर चलते हैं और देखते हैं चौथे नंबर का सोल्यूशन क्या होगा।
हमारे पास क्या दिया है? छः सौ सत्तावन six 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 zero two five. अब स्टूडेंट इसका वर्गमूल आपको निकालना है। इसके वर्गमूल में वर्गमूल करने पर, निकालने पर जो संख्या आपको प्राप्त होगी उसके इकाई का अंक क्या होगा आप बताइए। अब स्टूडेंट आप लोग फिर एक बात समझिए, अगर कोई संख्या आपके पास है जिसके इकाई का अंक पाँच है, उसका वर्गमूल निकालोगे ना तो उसके भी इकाई का अंक पाँच ही होगा। ठीक है, इकाई का अंक क्या होगा? पाँच होगा। अब आप कहोगे कैसे? तो हमने कहा भाई आप कोई संख्या लो, जैसे हमने संख्या के रूप में क्या लिया, पच्चीस लिया, और पच्चीस का वर्गमूल निकालिए, देखिए क्या हो जाएगा, पाँच। इकाई का अंक क्या है, पाँच है। आपने पैंतीस लिया, सॉरी आपने क्या लिया, छः सौ पच्चीस, और छः सौ पच्चीस का स्क्वायर, देखिए छः सौ पच्चीस का वर्गमूल निकालोगे कितना हो जाएगा, पच्चीस। इकाई का अंक क्या आ गया, पाँच आ गया। समझ रहे हो बात? अब जैसे हमने यहाँ पर अगर दो सौ पच्चीस लिया, देखिए इकाई का अंक क्या है, इस संख्या के पाँच है, तो इसका वर्गमूल निकालने पर जो संख्या आपके पास आएगी उसके भी इकाई का अंक पाँच ही होगा। बात समझ रहे हो? अभी हम लोग स्टूडेंट्स, हमारा अगला सवाल है उसमें हम लोग वर्गमूल निकालेंगे। वर्गमूल कैसे निकालते हैं आपको समझाएंगे, अभी आप लोग इतना समझिए, समझ रहे हो ना? तो यहाँ पर जो संख्या देखिए, इसके इकाई का अंक पाँच है, तो इसका वर्गमूल निकालने पर भी जो संख्या आपको प्राप्त होगी उसके भी इकाई का अंक पाँच ही होगा। समझ गए बच्चों? चलिए अब हम लोग अगले सवाल पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला Question क्या है। तो स्टूडेंट अब आप लोग Question नंबर दो को पढ़िए। देखिए Question नंबर दो में क्या बात कही जा रही है। Question नंबर दो में कहा जा रहा है बिना गणना किए वह संख्या बताएं जो वास्तव में पूर्ण वर्ग नहीं है। पढ़ लिया आपने प्रश्न को। हमें बिना गणना गणना करे बताना है वह संख्या जो पूर्ण वर्ग वास्तव में पूर्ण वर्ग नहीं है। जैसे संख्या दी गई एक सौ तिरपन, दूसरा दिया गया है दो सौ सत्तावन और तीसरी हमें दिया गया है चार सौ आठ और चौथा में दिया गया है चार सौ इकतालीस। तो स्टूडेंट आप किस संख्या को पूर्ण वर्ग संख्या कहोगे? जैसे आपके पास कोई संख्या अगर दी गई है, जैसे समझ लीजिए अगर हम लिखें चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, तो ये जो हमारी संख्या पच्चीस है क्या है, पूर्ण वर्ग संख्या है। समझ गए?
अब अगर हम लिखें 625, 624 और 630, तो ये जो हमारी 625 है क्या है, पूर्ण वर्ग संख्या। क्यों? क्योंकि इसका वर्गमूल हम निकाल सकते हैं, ठीक है, इसका वर्गमूल हम निकाल सकते हैं। अब आप लोग ध्यान से देखिए, अब आप लोग देख करके कैसे समझोगे, आपको गणना नहीं करनी, आप देख करके कैसे बता सकते हो कि कोई जो संख्या दी गई वो पूर्ण वर्ग संख्या है या नहीं है। अब आपको इस बात को ध्यान से समझना है। अगर हमारे पास कोई संख्या दी गई है जिसके इकाई का अंक, अब आप लोग इकाई के अंक को देखकर ही बता सकते हो संख्या पूर्ण वर्ग है या नहीं। अगर कोई संख्या आपको दी गई है जिसके इकाई के अंक में आपको दो जीरो दिखे, ठीक है, दो जीरो हो सकता है, जीरो में चार जीरो हो सकता है, ठीक है, छह जीरो हो सकता है। अगर ऐसा दिख रहा है तो जो हमारी संख्या होगी क्या होगी, पूर्ण वर्ग होगी। अगर कोई संख्या आपको दिखी जिसके इकाई का अंक वन है, ठीक है, इकाई का अंक वन है, इकाई का अंक वन है, तो वो संख्या भी पूर्ण वर्ग संख्या होगी। समझ गए बात? चलिए, अगर इकाई का अंक चार है तो भी संख्या पूर्ण वर्ग होगी। इसी तरीके से इकाई के अंक पांच वाली संख्या पूर्ण वर्ग होगी, इकाई के अंक छह वाली संख्या पूर्ण वर्ग होगी, और इसके बाद इकाई के अंक नौ वाली संख्या पूर्ण वर्ग होगी। अगर कोई संख्या आपको इस तरीके से दिख रही है जिसके इकाई का अंक जीरो जीरो हो इस तरीके से, या फिर वन हो, फोर हो, फाइव हो, सिक्स हो, नाइन हो, तो वह समी वह संख्याएं क्या होंगी, पूर्ण वर्ग संख्याएं होंगी। अब यहाँ पर आप लोग ध्यान से देखिए, इसके इकाई का अंक तीन है तो यह एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। तो स्टूडेंट्स आप लोग ध्यान से देखिए, इसके इकाई का अंक क्या है, तीन है, तो ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। हमें बताना क्या है, जो वास्तव में पूर्ण वर्ग नहीं है। यहाँ पर इकाई का अंक देखिए क्या है, सात है, इसमें से क्या है, सात नहीं है, तो ये भी पूर्ण वर्ग नहीं है। यहाँ पर देखिए इकाई का अंक क्या है, आठ है, तो ये भी पूर्ण वर्ग नहीं है। यहाँ पर देखिए इकाई का अंक एक है, चार सौ इकतालीस, और चार सौ इकतालीस का आप वर्गमूल निकालोगे तो इक्कीस आएगा, तो ये हमारी पूर्ण वर्ग संख्या। लिखिए एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन, दो सौ सत्तावन तथा चार सौ आठ पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। ठीक है स्टूडेंट, इस तरीके से यही हमारा क्या हो गया, सॉल्यूशन हो गया। तो आप आप लोग देख करके बता सकते हैं। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग अगले प्रश्न को ध्यान से देखिए। प्रश्न संख्या तीन में कहा जा रहा है बार बार घटाने की विधि से सौ और एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। तो हमें बार बार घटाने की विधि का इस्तेमाल करके सौ और एक सौ उनहत्तर का क्या निकालना है, वर्गमूल। चलिए हम लोग निकालते हैं। तो सबसे पहले सौ का निकालेंगे, फिर एक सौ उनहत्तर का। लिखिए, बार बार घटाने की विधि से विधि से सौ का वर्गमूल। स्टूडेंट्स, इस बात को आपको बहुत ही बारीकी से देखना है, ठीक है। अब आप लोग ध्यान से देखिए कैसे करेंगे। सॉल्यूशन को आप जितना ही ध्यान से देखेंगे उतना ही अच्छा आपको समझ में आने वाला है। ध्यान से देखिए, सबसे पहले सौ का वर्गमूल निकालना है तो संख्या आपको सौ लेनी है। संख्या सौ में से प्रथम जो आपकी विषम संख्या है उसको घटाइए। सौ में से वन घटाया तो क्या आ गया, निन्यानवे। अब इस निन्यानवे को आपको पकड़ना है, ठीक है। अब निन्यानवे से में से आपको दूसरी जो विषम संख्या घटानी, देखिए वन के बाद हमारी दूसरी विषम संख्या क्या होती है, तीन, तो घटाया क्या आ गया, छियानवे। फिर आपको आपको छियानवे को पकड़ना है। छियानवे में से देखिए तीन के बाद कौन सी विषम संख्या आएगी, पांच, तो छियानवे में से पांच घटाइए तो इक्यानवे आ गया। समझ गए। अब इस संख्या इक्यानवे को आप लीजिए, इक्यानवे में से देखिए पांच के बाद विषम संख्या क्या आएगी, सात, तो सात घटाइए। और देखिए ग्यारह में से सात गया चार, और यहाँ पर क्या बचा आठ, चौरासी, ठीक है। अब इस चौरासी को आप पकड़िए, समझ गए बात। चौरासी में से क्या घटाओगे, सात के बाद नौ आएगा, तो नौ घटाइए। और वह संख्या जो दो से विभाज्य नहीं होती विषम संख्या कहलाती, बात आपको पता है ना। चलिए चौदह में से नौ घटाइए, कितना आ गया, छः। चौदह में से नौ घटाया तो चौदह में से नौ घटाए घटाने पर पांच आएगा, ठीक है, पांच, और यहाँ पर क्या है, सात। आगे ध्यान से देखिए पचहत्तर को पकड़ना है, नौ के बाद विषम संख्या क्या आएगी, दस हमारी सम है, दस को छोड़िए ग्यारह पर चलिए, ग्यारह घटाइए। देखिए पांच में से एक घटाया चार आ गया, और सात में से एक घटाया छः, सिक्सटी फोर आ गया। अब आप सिक्सटी फोर को पकड़िए, देखिए ग्यारह के बाद विषम संख्या तेरह, तो तेरह घटाइए।
चार में से तीन गया एक और छः में से एक गया पाँच। अब इस इक्यावन को पकड़िए, तेरह के बाद पंद्रह घटाइए तो ग्यारह में से पाँच गया छः और यहाँ पे, यहाँ पर चार में से एक गया तीन। ठीक है, अब इस छत्तीस को पकड़िए, छत्तीस में से क्या घटाओगे, पंद्रह के बाद क्या आता है सत्रह। भाई सोलह तो सम संख्या है, विषम संख्या घटानी है। छत्तीस में से सत्रह घटाइए, देखिए सोलह में से सात घटाओगे कितना हो जाएगा छः, सोलह में से सात गया छः, यहाँ पर बचा दो, दो में से एक गया कितना बचा एक, सोलह। अब देखिए आप लोग ध्यान से, इस सोलह को पकड़ना है, सोलह में से सात घटाने पर स्टूडेंट कितना आएगा नौ सात सोलह। ठीक है, थोड़ा सा गड़बड़ी हो जा रहा है, पता नहीं क्यों। ठीक है, नौ सात सोलह होता है ना, तो सोलह में से सात घटाने पर नौ आया, तो हमारे पास क्या आ गया उन्नीस। अब आप इस उन्नीस को पकड़िए, उन्नीस में से देखिए क्या घटाओगे, सत्रह के बाद कौन सी विषम संख्या आएगी, अट्ठारह तो हो नहीं सकती, उन्नीस, तो यहाँ पर आपने उन्नीस लिखा और आपने उन्नीस में से उन्नीस घटाया, देखिए क्या आ गया जीरो। अब आप यहाँ से कैसे समझोगे, देखिए यहाँ पर हमारा जीरो आ गया ना, जहां पर जीरो आता है वहां पर कैलकुलेशन बंद। अब देखिए कि कौन सा पद हमारा जीरो हुआ है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, जो दसवां पद है उस पर हमारा जीरो आ गया है, तो जो दस है वो क्या होगा, सौ का वर्गमूल। लिखिए दसवां पद शून्य है, इसलिए, इसलिए जो सौ का वर्गमूल है वो क्या होगा, दस होगा। समझ गए आप स्टूडेंट्स, हो जाएंगे प्रश्न सॉल्व। चलिए, जिस पर शून्य हुआ उसके बाद हम लोग देखेंगे कौन सा पद हमारा शून्य हो रहा, पदों की संख्या निकालेंगे। तो इस तरीके से देखिए दसवां पद क्या हो रहा है, शून्य हो रहा है, तो यही दस क्या हो जाएगा, वर्गमूल। ठीक है, चलिए अब हम लोग एक सौ उनहत्तर के लिए चलते हैं। लिखिए बार बार घटाने की विधि से एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल, एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल। चलिए निकालते हैं। इसमें भी काम वही आपको करना है, संख्या एक सौ उनहत्तर को लेना है, प्रथम विषम संख्या घटाइए तो एक सौ उनहत्तर में से वन घटेगा, तो एक सौ उनहत्तर में से आपने वन घटाया तो आपके पास क्या आ गया एक सौ अड़सठ।
समझ गए? इस एक सौ अड़सठ को लीजिए। अब एक सौ अड़सठ में से दूसरी विषम संख्या, भाई वन के बाद थ्री आएगा, थ्री लिखिए। तो एक सौ अड़सठ में से आपने तीन घटाया तो आपको मिला एक सौ पैंसठ। फिर एक सौ पैंसठ को लीजिए, घटाना क्या है भाई, तीन के बाद चार हमारी सम संख्या है, चार छोड़िए पांच घटाइए, क्रम से ही चलना है। One three five seven nine eleven thirteen fifteen seventeen nineteen twenty one twenty three, इसी तरीके से चलना है, आगे पीछे नहीं करना, नहीं गड़बड़ हो जाएगा। एक सौ पैंसठ में से पाँच घटाएंगे तो एक सौ साठ आया। अब एक सौ साठ को लीजिए, पाँच के बाद अब सात घटाओगे तो एक सौ साठ में से आपने सात घटाया तो एक सौ तिरपन आ गया, ठीक है। अब लिखिए एक सौ तिरपन, और एक सौ तिरपन में से सात के बाद आपको नौ घटाना है, तो घटा दीजिए तो कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस, ठीक है। आगे ध्यान से देखिए, अब आपको इस एक सौ चौवालीस को पकड़ना है, इसमें से क्या घटाना है, नौ के बाद ग्यारह, तो एक सौ चौवालीस में से आप ग्यारह घटाओगे तो कितना हो जाएगा एक सौ तैंतीस, ठीक है। भाई चार में से एक गया तीन, चार में से एक गया तीन, एक। अब आपको एक सौ तैंतीस को पकड़ना है, एक सौ तैंतीस में ग्यारह के बाद क्या घटाओगे तेरह, घटा दिया तो एक सौ तैंतीस में से आपने तेरह घटाया तो कितना बचा एक सौ बीस। अब एक सौ बीस लेना है, एक सौ बीस में से पंद्रह घटाना है तो एक सौ बीस में से आप पंद्रह घटाओगे तो कितना मिलेगा एक सौ पाँच। एक सौ पाँच लीजिए, एक सौ पाँच में से आपको पंद्रह के बाद सत्रह घटाना है तो घटा दिए, देखिए क्या हो जाएगा। देखिए पंद्रह में से सात गया आठ और यहाँ पर बचा नौ, नौ में से एक गया आठ, ठीक है। अब आपको अट्ठासी लेना है, अट्ठासी में से सत्रह के बाद उन्नीस घटाओगे, घटा दीजिए, आठ में से नौ नहीं घटेगा, अट्ठारह में से नौ गया नौ और यहाँ पर बचा सात, और सात में से हमने एक घटाया तो हमारे पास क्या आ गया छः, उनहत्तर, ठीक है। अब आपको उनहत्तर लेना है, उनहत्तर में से क्या घटाओगे, देखिए उन्नीस घटा चुके, अब आपको इक्कीस घटाना है, नौ में से एक गया आठ, छः में से दो गया चार। अब आपको अड़तालीस लेना है, अड़तालीस में से क्या घटाओगे तेईस, ठीक है, घटा दीजिए। तो आठ में से तीन गया पाँच, चार में से दो गया दो, पच्चीस आ गया। अब स्टूडेंट्स आपको कुछ समझ में आया, तेईस के बाद क्या घटाओगे पच्चीस, और पच्चीस में से पच्चीस घटाया जीरो। अब आप लोग देखिए कौन सा पद जीरो आ रहा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरहवां पद जीरो हो रहा है। लिखिए तेरहवां पद शून्य है, इसलिए जो एक सौ उनहत्तर है, इसलिए एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल, देखिए अंडर रूट एक सौ उनहत्तर का मतलब एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल कितना है, ये तेरहवां पद शून्य है तो यहाँ पर तेरह आ जाएगा, ठीक है। यही हमारा क्या हो गया, सॉल्यूशन हो गया। तो ऐसे आप लोग बार बार घटाने की यही हमारी विधि है। इस विधि का प्रयोग करके किसी भी संख्या का आप वर्गमूल निकाल सकते हैं। स्टूडेंट, ये प्रोसेस थोड़ा हमारा क्या होता है, लंबा होता है, लेकिन बोला यही मेथड यूज करने के लिए, तो हमने यही मेथड इसलिए यूज किया। चलिए आगे चलते हैं और हम लोग अब प्रश्न संख्या चार पर चलेंगे। चलिए स्टूडेंट, आप लोग Question नंबर चार को पढ़िए। देखिए Question नंबर चार में क्या कहा जा रहा है, अभाज्य गुणनखंड विधि से निम्न संख्याओं का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। तो स्टूडेंट्स, अब तक हमने क्या किया था, हमने बार बार घटाने की विधि का इस्तेमाल करके वर्गमूल निकालना था, लेकिन अब हमें अभाज्य गुणनखंड विधि से जो संख्याएं दी गई हैं इनका वर्गमूल निकालना है। तो स्टूडेंट चलिए हम लोग निकालते हैं। देखिए फर्स्ट नंबर में क्या दिया गया, सात सौ उनतीस। अब सबसे पहला काम क्या करोगे, ये जो संख्या सात सौ उनतीस है इसको आप अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिख लीजिए, ठीक है। अभाज्य संख्याएं आप लोग जानते हैं स्टूडेंट, अगर ना पता हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके सीख लेना। विभाज्यता का नियम भी आना चाहिए इसके लिए आपको, तभी क्वेश्चन आप लोग थोड़ा फास्ट सॉल्व कर पाओगे। तो विभाज्यता का नियम भी आपको सीख ही लेना है, बहुत काम की चीज़ है। चलिए यहाँ पर संख्या सात सौ उनतीस है, संख्या सात सौ उनतीस को हम सबसे पहले अभाज्य गुणनखंडों के रूप में व्यक्त करेंगे। यहाँ पर जो संख्या सात सौ उनतीस दिख रही है, अब आप इसको सबसे छोटी अभाज्य संख्या से काटिए। ये दो से काटिए, क्या कटेगा, दो से में कटता हुआ नहीं दिख रहा। अब हमने प्रेडिक्शन कर लिया ना कि नहीं दिख रहा है, तो ऐसा आप तभी कर पाओगे जब आपको विभाज्यता का नियम पता होगा। अब तीन से चेक करेंगे, तीन से चेक करने के लिए जो अंक है इसका योग करिए, नौ दो ग्यारह सात अट्ठारह। अब अट्ठारह तीन से क्या विभाज्य, हाँ अट्ठारह तीन से कट जा रहा है। इस ये क्या बता रहा है कि ये संख्या भी तीन से कटेगी, तो तीन से काटिए, तीन एक के तीन, तीन दूनी छः एक सात, ये हो गया बारह, तीन चौके बारह, तीन त्रिक्का नौ, तीन चार सात दो नौ, इसका मतलब अभी तीन से कटेगा, तीन अठे चौबीस, तीन एक के तीन, फिर तीन से काटिए, तीन दूनी छः दो आठ, ये हो गया इक्कीस, तीन सत इक्कीस, तीन से काटिए, तीन नवा सत्ताईस, फिर तीन से काटिए, तीन त्रिक्का नौ, फिर तीन से काटिए, आगे इस तरीके से। अब देखिए सात सौ उनतीस को हम लोग क्या लिख सकते हैं, तीन गुणे तीन गुणे में तीन, कितनी बार, छह बार, गुणे में तीन गुणे में तीन गुणे में तीन, एक दो तीन चार पाँच छः, तीन त्रिक्का नौ त्रिक सत्ताईस, तिया इक्यासी, तिया दो सौ तिरालीस, तिया सात सौ उनतीस। अब हमें वर्गमूल निकालना है, तो लिखिए वर्गमूल का मतलब सात सौ उनतीस, अंडर रूट सात सौ उनतीस निकालना है, क्या हो जाएगा? देखिए जब आपको वर्गमूल निकालना होता है तो क्या करते हैं, अब ये जो संख्या आपको दिख रही है दो दो का जोड़ा बनाइए जैसे, ठीक है। अब एक जोड़े से यहां से तीन लीजिए, यहां से आप तीन लीजिए और यहां से आप तीन लीजिए, तीन त्रिक नौ त्रिक सत्ताईस, यही क्या हो गया, सात सौ उनतीस का वर्गमूल हो गया। ठीक है स्टूडेंट, बात आप लोग समझ गए। चलिए अंडर रूट सात सौ उनतीस का वर्गमूल क्या होगा, सत्ताईस। अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। तो दूसरे नंबर में क्या दिया गया, संख्या दी गई चार सौ। तो सबसे पहले चार सौ को आप अभाज्य गुणनखंडों के रूप में व्यक्त कर लीजिए। तो कैसे व्यक्त करेंगे इसको आप लोग ध्यान से समझिए। लिखिए चार सौ, अब देखिए चार सौ हमारा दो से कट जाएगा, दो से काटिए, दो दूनी चार, दो शून्य शून्य, फिर दो से काटिए, दो एक के दो, दो शून्य शून्य, फिर दो से काटिए, क्या आ जाएगा पचास, दो से काटिए क्या हो जाएगा पच्चीस। अब क्या दो से कटेगा, नहीं कटेगा, पाँच से कटेगा, पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच एक के पाँच। अब जो संख्या हमारी चार सौ है, चार सौ को हम अभाज्य गुणनखंड के रूप में क्या लिख सकते हैं, दो गुणे दो गुणे दो, दो गुणे में दो गुणे में दो गुणे में दो गुणे में पाँच गुणे में पाँच, ऐसा लिख सकते हैं। अब हमें चार सौ का वर्गमूल चाहिए, क्या हो जाएगा, अब देखिए दो दो का जोड़ा बनाइए, देखिए दो दो, और देखिए यहाँ पर संख्या दो है तो यहाँ पर भी दो होना चाहिए, ऐसे जोड़ा बनाना है आपको। अब यहाँ पर पाँच पाँच का जोड़ा बनाइए, एक जोड़े से एक संख्या लीजिए, यहाँ से दो, यहाँ से दो और यहाँ से पाँच, दो दूनी चार पंचे बीस, यही क्या हो गया, अंडर रूट चार सौ का वर्गमूल हो गया। ठीक है, तो यही क्या हो गया स्टूडेंट, ट्वेंटी हमारा आंसर हो गया। ठीक है, ऐसे ही आपको निकालना है। चलिए तीसरे नंबर पर चलते हैं और देखते हैं तीसरे का सोल्यूशन क्या होगा। तो तीसरे को आप ध्यान से देखिए, हमें क्या दिया गया है, सत्रह सौ चौंसठ। तो सबसे पहला काम क्या करोगे, सत्रह सौ चौंसठ को अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिख लीजिए। तो चलिए लिखते हैं, लिखिए सत्रह सौ चौंसठ।
काटिए इसको, देखिए दो से कटेगा, हाँ काट दीजिए, दो अठे सोलह एक सत्रह, दो अठे सोलह दो दूनी चार, दो चौके आठ, दो चौके आठ, दो एक के दो, चार चार आठ एक नौ, तीन से कटेगा, तीन एक के तीन, एक चार हो गया चौदह, तीन चौके बारह, दो चौदह, तीन सौ इक्कीस, एक सौ सैंतालीस आ गया, सात चार ग्यारह एक बारह, अभी भी तीन से कट जाएगा, तो तीन चौके बारह, दो चौदह हो गया सत्ताईस, तीन नौ सत्ताईस। अब देखिए तीन से नहीं कटेगा, नौ चार तेरह, तीन से नहीं कट रहा, तो अब सात के पास चलना पड़ेगा, सात सत्ता उनचास, देखिए पाँच से भी नहीं कट रहा, सात से कटेगा। अब क्या लिख सकते हो सत्रह सौ चौसठ को, दो गुणे में दो गुणे में तीन गुणे तीन गुणे में सात गुणे में सात। अब आपको सत्रह सौ चौंसठ का वर्गमूल चाहिए तो क्या हो जाएगा, सत्रह सौ अंडर रूट सत्रह सौ चौंसठ किसके बराबर होगा, देखिए जोड़ा बनाइए, दो यहाँ से तीन यहाँ से सात लिखिए, दो गुणे में तीन गुणे में सात, दो तिया छः सते बयालीस, ठीक है, यही क्या हो गया सत्रह सौ चौंसठ का वर्गमूल। ठीक बच्चों, चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। चौथे को ध्यान से देखिए, चौथे में क्या दिया गया है, चालीस छियानवे, क्या हो जाएगा, सबसे पहले अभाज्य गुणनखंडों के रूप में व्यक्त करिए चालीस छियानवे को, दो से काटिए, दो दूनी चार, दो शून्य शून्य, दो चौके आठ एक नौ, दो अठे सोलह। फिर देखिए दो से कटेगा, काट दीजिए दो एक के दो, दो शून्य शून्य, दो दूनी चार, दो चौके आठ। फिर दो से कटेगा, दो पंचे दस, पूरा कट गया, दो एक के दो, दो दूनी चार। फिर दो से कटेगा, दो दूनी चार एक पाँच, हो गया ग्यारह, दो पंचे दस एक ग्यारह हो गया बारह, दो छंग बारह। अभी भी दो से ही कटेगा, काट दिए दो एक के दो, दो दूनी चार, दो अठे सोलह। फिर दो से कटेगा, दो छंग बारह, दो चौके आठ, दो से कटेगा बत्तीस आएगा, दो से काटोगे तो सोलह आएगा, सोलह आएगा, दो से काटोगे तो आठ आएगा, फिर दो से काटोगे तो चार आएगा, फिर दो से काटोगे तो दो आएगा, फिर दो से काटोगे तब वन आएगा, ठीक है, फिर दो से काटा तब वन आया। अब चालीस सौ छियानवे को क्या लिख सकते हो, देखिए दो गुणे में दो गुणे में दो गुणे में दो, तो कैसे लिख सकते हो, डायरेक्टली वर्गमूल लिख दें स्टूडेंट। चलिए लिखिए, यहाँ पर भी आप ऐसे लगा के डायरेक्टली वर्गमूल लिख सकते हैं। तो दो गुणे में दो कितनी बार है, दो दो चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह बार, चार, छ, आठ, दस, बारह, ठीक है। दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस दूनी दो सौ छप्पन दूनी पाँच सौ बारह दूनी दस सौ चौबीस दूनी बीस सौ अड़तालीस दूनी चालीस सौ छियानवे, ठीक है। अब दो दो को लिखिए, साथ लीजिए, दो ऐसे लिख लीजिए। अब चालीस सौ छियानवे का वर्गमूल क्या हो जाएगा, यहाँ से एक दो लीजिए, एक दो आप यहाँ से लीजिए इस जोड़े से, एक दो इस जोड़े से, एक यहाँ से, एक यहाँ से और एक यहाँ से। तो क्या हो जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौंसठ, ठीक है। तो लिखिए जो चालीस सौ छियानवे है उसका वर्गमूल क्या हो जाएगा, सिक्सटी फोर। और स्टूडेंट यही क्या हो गया, आंसर हो गया। तो आप लोग ऐसे निकाल सकते हैं, कोई बहुत बड़ा टास्क नहीं है। चलिए पांचवें नंबर पर चलते हैं इसके और देखते हैं उसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट्स इसमें सवालों की भरमार है, आप अगर लोग आप लोग ढंग से सीखेंगे तो सारी चीज़ें आपके समझ में आ जाएंगी। तो इसके पांचवें नंबर को ध्यान से देखिए, क्या दिया गया, सतहत्तर चौवालीस। तो पहला काम इसको अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिखना है, और अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिखने के लिए क्या करोगे, इसको ऐसे सॉल्व करिए। दो से काटिए, दो तीन छः एक सात, हो गया सत्रह, दो अठे सोलह, एक सत्रह हो गया चौदह, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार। फिर काटिए दो से, दो एक के दो, एक तीन, दो नौ अट्ठारह, दो तीन छः, दो छंग बारह। दो से काटिए, दो नौ अट्ठारह, एक उन्नीस, ये हो गया तेरह, दो छंग बारह, एक तेरह, ये हो गया सोलह, दो अठे सोलह, दो चौके आठ, एक नौ, ये हो गया सोलह, दो अठे सोलह, दो चौके चार आठ, ठीक है। दो दूनी चार, दो चौके आठ, दो दूनी चार, दो एक के दो, दो दूनी चार, दो एक के दो। अब देखिए किससे कटेगा, आप लोग देख पा रहे हैं, जोड़ोगे दो दो चार, तीन से नहीं कटेगा, पाँच से नहीं कटेगा, सात से नहीं कटेगा, नौ से भी नहीं कटेगा, ये डायरेक्टली ग्यारह से कटेगा, नौ से, नौ से नहीं काटना, ठीक है। तीन से चेक करोगे, पाँच से चेक करोगे, सात से चेक करोगे, उसके बाद ग्यारह से, तो ग्यारह से कटता हुआ दिख रहा, तो ग्यारह ग्यारह में कितना होता है, एक सौ इक्कीस, फिर ग्यारह से काटोगे वन हो गया। तो कैसे लिखोगे इस संख्या को, सतहत्तर चौवालीस को अभाज्य गुणनखंडों के रूप में, दो गुणे दो लिख लीजिए, दो गुणे में दो गुणे में दो, कितनी बार दो है, दो, दो चार, दो छः बार, ठीक है, उसके बाद ग्यारह गुणे में ग्यारह, तो सतहत्तर सौ चौवालीस का वर्गमूल क्या हो जाएगा? तो लिखिए अंडर रूट सतहत्तर सौ चौवालीस, सतहत्तर चौवालीस। तो काम क्या करना है, वर्गमूल निकालना है ना, तो दो दो का जोड़ा बनाएंगे। एक जोड़े से दो लीजिए, यहाँ से आप दो लीजिए और यहाँ से दो लीजिए, यहाँ से ग्यारह लीजिए। दो दूनी चार दूनी आठ गुणे ग्यारह, तो आठ गुणे ग्यारह कितना हो जाएगा, अट्ठासी। अब जो सतहत्तर सौ चौ सतहत्तर चौवालीस है, ठीक है स्टूडेंट, इसका जो वर्गमूल है वो क्या होगा, अट्ठासी। यही हमारा आंसर हो गया। ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं बच्चों? चलिए हम लोग छठे नंबर पर चलते हैं और देखते हैं छठे नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। छठे को ध्यान से देखिए, क्या दिया गया, छियानवे जीरो चार। संख्या लिखिए छियानवे जीरो चार को सॉल्व कर लीजिए, दो से काटिए, दो चौके आठ एक नौ, दो अट्ठे सोलह, दो शून्य शून्य, दो दूनी चार, फिर दो से कटेगा, दो दूनी चार, दो चौके आठ, दो शून्य शून्य, दो एक के दो, फिर देखिए चार एक पाँच दो से सात, चार एक पाँच दो सात, किससे कटेगा, तीन से तो नहीं कटेगा, पाँच से भी नहीं कटेगा, सात से चेक करिए। देखिए सात त्रिक इक्कीस, तीन चौबीस, ये हो जाएगा तीस, सात, सात से कट जाएगा, काट दीजिए। सात तिरिक इक्कीस, तीन चौबीस, ये हो गया तीस, तो सात चौके अट्ठाईस, दो तीस, ये हो गया इक्कीस, सात तिरिक इक्कीस, फिर सात से काटिए, सात चौक अट्ठाईस, छः चौंतीस, तिरसठ, सात नौ तिरसठ, सात से कटेगा, सात सत्ता उनचास, फिर सात से काटोगे एक आ गया। अब डायरेक्टली लिख दे रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर आप लोग लिख लेना, दो गुड़ गुड़े दो गुड़े सात गुड़े में सात, चार बार है ना, सात गुड़े में सात, ठीक है, तो दो दो का आप ऐसे जोड़ा बना लीजिए, दो सते चौदह सते अट्ठानबे का जो स्क्वायर होता है वो छियानवे जीरो चार होता है, या फिर आप ऐसा भी कह सकते हो छियानवे जीरो चार का जो वर्गमूल है वो दो सते चौदह सते अट्ठानवे होता है। समझ गए स्टूडेंट्स? चलिए अगला सवाल उनसठ उनतीस दिया गया, ठीक है, सातवें नंबर को ध्यान से देखिए क्या दिया गया है, उनसठ उनतीस, तो लिखिए उनसठ उनतीस, सॉल्व करिए आप इसको।
देखिए दो से तो नहीं कटेगा, कैसे हमने पता किया? अगर संख्या के इकाई का अंक जीरो है, दो है, चार है, छः है, आठ है, तब संख्या दो से कटती है, अन्यथा नहीं कटती है। समझ गए? अब तीन से चेक करिए, नौ दो ग्यारह, नौ बीस, पाँच पच्चीस, तीन से भी नहीं कटेगा। अब हम लोग पाँच से नहीं कटेगा, सात से चेक करिए, सात अठे छप्पन, तीन उनसठ, ये हो जाएगा बत्तीस, सात चौके अट्ठाईस, चार बत्तीस, सात सत्ते उनचास, सात से कट जा रहा है, काट दीजिए। सात अठे छप्पन, तीन उनसठ, हो गया बत्तीस, सात चौके अट्ठाईस, चार बत्तीस, उनचास, सात सत्ता उनचास, सात से काटिए, सात एक के सात, एक आठ हो गया चौदह, सात दूनी चौदह, सात एक के सात। अब देखिए सात से नहीं कटेगा, ग्यारह से कटेगा, तो ग्यारह ग्यारह में एक सौ इक्कीस हो गया ना काम। तो स्टूडेंट मेहनत करिए आप लोग, पढ़ाई जम के कीजिए। चलिए उनसठ उनतीस है ना, उनसठ उनतीस का वर्गमूल निकालना है तो लिखिए उनसठ उनतीस का वर्गमूल, ऐसे अंडर रूट लगा के लिख दीजिए, हो गया। अब क्या करोगे बताइए, मल्टीप्लाई कर दीजिए ग्यारह सत्ते सतहत्तर, यही हो गया आंसर। बस ऐसे ही निकालना है। चलिए आठवें नंबर पर चलते हैं और देखते हैं आठवें नंबर का सोल्यूशन क्या होगा। स्टूडेंट्स आठवें नंबर को आप ध्यान से देखिए, इसमें दिया गया है बानवे सोलह। अब हम चाह रहे हैं कि इसको आप लोग करिए, वीडियो को बंद कीजिए, पास कीजिए और इसको सॉल्व करिए। उसके बाद वीडियो को फिर से ऑन कीजिए और आप मिलान कीजिए कि आपने सही किया या गलत किया। चलिए लिखिए बानवे सोलह, काटिए, छः है, दो से कट जाके काट दीजिए, दो चौके आठ, एक नौ हो गया बारह, दो छंग बारह। अब यहाँ पर एक है, भाग नहीं जा रहा तो जीरो लेके सोलह बना लेंगे, दो अठे सोलह, ठीक है। दो से काटिए, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो शून्य तीन, दो चौके आठ, फिर चार है, दो से कटेगा भी, दो एक के दो, दो एक के दो, एक तीन, दो पंचे दस, दो दूनी चार, फिर दो से कटेगा, दो पंचे दस, एक ग्यारह हो गया पंद्रह, दो सौ चौदह, एक पंद्रह, दो छंग बारह, दो से काटिए, दो दूनी चार, एक पाँच हो गया सत्रह, दो अठे सोलह, एक सत्रह, दो अठे सोलह, फिर दो से कटेगा, काटिए भी, दो एक के दो, दो चौके आठ, दो चौके आठ, फिर दो से कटेगा, दो सते चौदह, दो दूनी चार।
काटिए दो से तो छत्तीस आ जाएगा, फिर दो से काटिए तो कितना आ जाएगा? अट्ठारह, फिर दो से काटेंगे कितना आ जाएगा? नौ। ठीक है, अभी तीन से कटेगा, तीन से आपने काटा, देखिए कि स्टेप, तीन से काटा तो यहाँ तीन आएगा, फिर आप तीन से काटोगे फिर वन आ जाएगा, जहां पर वन आता है वहां पर छोड़ देते हैं। ठीक है, ऐसे आप पेयर बना लीजिए, समझ गए? तो लिख दीजिए बानवे सोलह का वर्ग, मतलब डायरेक्टली लिख दे रहे हैं। ठीक है, क्या हो जाएगा, यहां से एक दो लीजिए आप, यहां से दो लीजिए, इस जोड़े से लीजिए, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, दो गुणे दो गुणे तीन, दो गुणे दो गुणे में तीन। ठीक है, एक दो तीन चार पाँच दो होना चाहिए, एक दो तीन चार पाँच गुणे में तीन। देखिए दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस और बत्तीस तिया कितना होता है आप बताओगे? छियानवे। गुणा करके देख लीजिए, बत्तीस गुणे तीन, तीन दूनी छः, तीन त्रिका नौ। ठीक है, तो बानवे सोलह का जो वर्गमूल है वो क्या हो जाएगा? छियानवे। यही स्टूडेंट्स हमारा आंसर हो गया। I think अब आप लोग निकालना सीख गए होंगे, नहीं सीखे हैं तो और वीडियो देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, मेरी बात ध्यान से सुनिए तो आप लोग आराम से सीख जाएंगे। चलिए हम लोग नेक्स्ट चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। पाँच सौ उनतीस है, इस पाँच सौ उनतीस का क्या निकालना है? वर्गमूल। ठीक है, तो लिख लीजिए भाई पाँच सौ उनतीस को अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिखिए। देखिए इसको आप दो से काटोगे नहीं कटेगा, नौ दो ग्यारह पाँच सोलह, तीन से भी नहीं कटेगा, पाँच से नहीं कटेगा, सात से सात सता उनचास दो इक्यावन, सात से भी नहीं कटेगा, ग्यारह से नहीं कटेगा, डायरेक्टली तेईस से कटेगा। ठीक है स्टूडेंट, तेईस दूनी होता है कितना? छियालीस, छः बावन, ये उनहत्तर हो गया, तेईस तिया उनहत्तर। देखिए स्टूडेंट तेईस को तेईस से काटोगे तो वन आ गया, तो तेईस को क्या लिख सकते हो, पाँच सौ उनतीस को क्या लिख सकते हो? तेईस गुना में तेईस, और जब आप पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल निकालोगे क्या हो जाएगा? तेईस। ठीक है, यहाँ से एक लिखा तेईस आ गया, तो पाँच सौ उनतीस का जो वर्गमूल होता है कितना होता है? तेईस। यही हमारा आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, हमारे पास अगली संख्या है इक्यासी सौ, और इक्यासी सौ का वर्गमूल निकालते हैं।
ध्यान से देखिए, इक्यासी सौ का हमें वर्गमूल निकालना है। चलिए स्टूडेंट इसको आप काटिए। देखिए जीरो है ना लास्ट में, दो से कटेगा, काट दीजिए। दो चौके आठ कट गया। अब वन को काटिए, भाई दो चौके आठ हो गया, वन में नहीं जा रहा तो दो अंक जीरो लगाएंगे तो दो पंचे दस, दो शून्य शून्य, ठीक है। आगे देखिए दो से काटिए, दो दूनी चार, दो शून्य शून्य, ठीक है। दो दूनी चार एक पाँच, दो पंचे दस, बीस पच्चीस आ गया। पाँच दो सात दो नौ, तीन से कटेगा, तीन से काटिए, तीन छक्के अठारह, दो बीस, हो गया बाईस, तीन सत्ते इक्कीस, एक बाईस, हो गया पंद्रह, तीन पच्चीस पंद्रह, पाँच सात बारह छः अठारह, अभी भी तीन से कटेगा, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः एक सात, तीन पच्चीस पंद्रह। अब देखिए दो दो चार पाँच नौ, तीन से कटेगा, काट दीजिए, तीन सत्ते इक्कीस, एक बाईस, तीन पच्चीस पंद्रह। अब देखिए किससे कटेगा, तीन से कटेगा, काट दीजिए, तो तीन दूनी छः, एक सात, तीन पच्चीस पंद्रह, पच्चीस आ गया। अब पच्चीस किससे कटेगा, पाँच से, वन आ गया, ठीक है। तो इक्यासी सौ को क्या लिख सकते हैं, दो गुणे में दो गुणे में तीन गुणे में तीन गुणे में तीन, कितनी बार तीन है, एक दो तीन चार बार। अब गुणे में पाँच गुणे में पाँच, पेयर बनाइए, ठीक है। तो इक्यासी सौ का वर्गमूल क्या हो जाएगा, लिखिए दो, यहाँ से दो, यहाँ से तीन, यहाँ से तीन, यहाँ से पाँच, दो तिया छः त्रिक अट्ठारह पंचे नब्बे। तो जो अंडर रूट इक्यासी सौ है उसका वर्गमूल, उसका मान क्या आ गया, नब्बे। ये हमारा आंसर हो गया। तो स्टूडेंट इस तरीके से जो हमारा Question था, Question नंबर चार, हमने यहाँ तक के सवालों को सॉल्व कर लिया है। तो आज की क्लास में स्टूडेंट्स बस इतना, बस इतना ही, आप लोग पढ़ते रहिए, बाकी के जो सवाल हैं हम लोग अगली क्लास में सॉल्व करेंगे। तो चलिए आप लोग पढ़ते रहिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो आपका काम है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.